पाठ 24 कहानी लेखन Story Writing. कहानी Hindi भाषा की एक महत्वपूर्ण विधा है। प्रागैतिहासिक युगों से शिक्षा कथाओं, कहानियों द्वारा ही दी जाती रही है। कहानियाँ सभी वर्ग के लोगों में लोकप्रिय हैं। कहानियों को दोनों ही रूपों में पाया जाता है, सुनना और पढ़ना। कहानी का उद्देश्य है, एक, छात्रों में कल्पना शक्ति का विकास करना, दो, मनोरंजन, तीन, नैतिक शिक्षा प्रदान करना। कहानी लिखते समय निम्नलिखित बातों का ध्यान रखना चाहिए। एक, कहानी की भाषा सरल व स्पष्ट होनी चाहिए। दो, कहानी की घटनाओं में तारतम्यता बनी रहनी चाहिए। तीन, कहानी को भूतकाल में ही लिखना चाहिए। चार, कहानी में रोचकता बनी रहनी चाहिए। पांच, कहानी का शीर्षक कहानी के अनुरूप होना चाहिए। छह, कहानी के अंत में उससे मिलने वाली शिक्षा का उल्लेख होना चाहिए। सात, शिक्षा के साथ-साथ कहानी मनोरंजक भी होनी चाहिए। कुछ कहानियां नीचे दी जा रही हैं। जैसे को तैसा। बहुत समय पहले की बात है। एक जंगल में एक लोमड़ी और सारस रहते थे। दोनों में बहुत मित्रता थी। सुबह होते ही दोनों अपने-अपने भोजन की तलाश में जुट जाते थे। लोमड़ी जंगल में दिन भर भटक कर झूठा खाना बटोर लाती और सारस जंगल के बड़े तालाब में बैठकर मछलियां पकड़कर खाया करता था। लोमड़ी जब भी सारस को मछली पकड़कर खाते हुए देखती, उसके मुंह में पानी आ जाता। एक बार लोमड़ी ने सारस को अपने घर पर खीर की दावत दी। सारस ने भी प्रसन्नतापूर्वक दावत स्वीकार कर ली। दूसरे दिन लोमड़ी ने खूब स्वादिष्ट और खुशबूदार खीर बनाई। तभी लोमड़ी के मन में कुछ शैतानी सूझी। उसने खीर को दो थाल में परोसा। सारस खीर की खुशबू सूंघकर मन ही मन खुश हो रहा था, परंतु खाते समय लंबी चोंच होने के कारण खुले बर्तन थाल में वह खा नहीं सका। लोमड़ी ने सारी खीर जल्दी जल्दी चट कर दी। सारस झुंझला गया और खाली पेट ही लौट आया।
उसने मन में बदला लेने की बात सोची। अगले दिन उसने लोमड़ी को अपने घर में मछली खाने की दावत दी। दावत पाकर लोमड़ी बहुत खुश थी। लोमड़ी प्रसन्नता पूर्वक मछली के लोभ में सारस के घर दावत के लिए पहुँची। सारस ने मछलियों को तंग मुँह वाली सुराही में परोसा। तंग मुँह होने के कारण लोमड़ी का मुँह सुराही में न जा सका। लंबी चोच होने के कारण सारस ने सारी मछलियाँ बड़े आनंद से खा डाली। लोमड़ी सारस को देखकर लार टपकाती रही। अब लोमड़ी को अपनी गलती का एहसास हो गया। उसने तुरंत अपने मित्र सारस से अपनी गलती की माफ़ी मांगी। सहृदय सारस ने उसे माफ़ कर दिया। शिक्षा इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि हम दूसरों के साथ जैसा व्यवहार करेंगे, दूसरे भी हमारे साथ वैसा ही व्यवहार करेंगे। अर्थात जैसा करोगे, वैसा भरोगे। मधुर वाणी का प्रभाव। विजयगढ़ में एक राजा थे, जिनका नाम था राजा अश्विनी सिंह। ये राजा बहुत वीर, प्रतापी और तेजस्वी थे। उनके राज्य में सभी लोग सुखी थे। राजा होने के बावजूद उन्हें अहंकार नहीं था। उनके करीबी मंत्रीगण कहते थे कि राजा की वाणी में सरस्वती विराजमान है। एक बार गर्मी के दिनों की बात है। राजा अश्विनी अपने सेवकों के साथ शिकार पर गए थे। दोपहर तक उन्हें कोई शिकार न मिला। वे थक गए और एक पेड़ के नीचे विश्राम करने लगे। सभी प्यासे थे। उनके मुख सूख रहे थे। राजा ने एक सेवक को पानी ढूंढकर लाने को कहा। सेवक पानी की खोज में चला ही था कि पास ही उसे एक झोपड़ी मिल गई। वहाँ जाकर उसने देखा कि झोपड़ी के बाहर एक अंधा और बूढ़ा व्यक्ति बैठा है। राजा के सेवक ने उस बूढ़े व्यक्ति से कहा, ओ अंधे, इस राज्य के महाराजा के लिए थोड़ा सा पानी दे दो। जवाब में बूढ़े ने उसे पानी देने से मना कर दिया। इस बात से सेवक क्रोधित हो गया। उसने कहा, हे दुष्ट, तेरा इतना साहस, अभी महाराजा से तेरी शिकायत करता हूँ। सेवक ने लौटकर महाराजा को पूरी घटना से अवगत कराया। इस बार राजा ने अपने मंत्री को पानी लेने भेजा। मंत्री महोदय बूढ़े व्यक्ति के पास पहुंचकर अति तंब से बोले, ओ अंधे सूरदास, थोड़ा पानी दे दो, महाराजा प्यासे हैं। वृद्ध व्यक्ति ने उन्हें भी निराश लौटा दिया।
मंत्री ने भी महाराज को पूरी बात से अवगत कराया। अब महाराज ने स्वयं उस वृद्ध के पास जाने का निश्चय किया। महाराज ने वृद्ध के पास पहुंचकर पहले उन्हें प्रणाम किया, फिर कहा, बाबा, मुझे प्यास लगी है, क्या आप थोड़ा सा पानी देने की कृपा करेंगे? इस बार वृद्ध व्यक्ति ने राजा को आशीर्वाद दिया और बैठने को आसन दिया, फिर पीने के लिए शीतल जल दिया। पानी पीकर राजा को शांति मिली। फिर राजा ने वृद्ध व्यक्ति से पूछा, बाबा, आपने मुझे पानी पिलाया, परंतु मेरे सेवकों को पानी देने से क्यों मना कर दिया? इस पर वृद्ध ने कहा, महाराज, मेरा उद्देश्य उन्हें प्यासा रखना नहीं था, परंतु उनकी वाणी में कटुता तथा अहंकार का भाव था। आपकी वाणी में मधुरता है। मधुर वाणी सभी को प्रभावित एवं मोहित करती है। यह कहते हुए वृद्ध ने उन सेवकों को भी जल पिलाया। राजा ने अपने सेवकों के कटु व्यवहार के लिए क्षमा मांगी और अपने नगर लौट आया। शिक्षा। हमें यह सीखने को मिलता है कि हम मधुर वाणी से हर किसी का हृदय जीत सकते हैं। इसके विपरीत कटुवाणी वाले व्यक्ति को कोई भी पसंद नहीं करता। संगठन में शक्ति। किसी गाँव में एक किसान रहता था। उसके चार पुत्र थे। किसान को इस बात की बड़ी चिंता रहती थी कि उसके बेटे आपस में हमेशा लड़ती झगड़ते रहते हैं। एक दिन किसान बहुत बीमार पड़ गया। उसने सोचा, अब मेरा अंतिम समय आ गया है, मुझे अपने बेटों को एक बार और समझाने का प्रयास करना चाहिए। उसने अपने चारों पुत्रों को बुलाया। बेटों के आने पर उसने उनके सामने एक लकड़ी का गट्ठर रख दिया और उनसे कहा, इस गट्ठर को तोड़ो। चारों लड़कों ने बारी-बारी से उस गट्ठर को तोड़ने का प्रयास किया, लेकिन वे उसे तोड़ न सके। अब किसान ने एक बेटे से कहा, इस गट्ठर को खोल दो। उसने गट्ठर को खोल दिया तो सारी लकड़ियाँ अलग-अलग हो गईं। अब किसान ने बेटों से कहा, अब तुम लोग एक-एक लकड़ी उठाकर तोड़ो। चारों बेटों ने एक-एक लकड़ी उठा ली और सभी ने बड़ी आसानी से लकड़ी तोड़ दी।
किसान ने बेटों से कहा, बेटा, तुम सबने देखा कि जब तक ये लकड़ियाँ एक जगह बंधी हुई थी, तब तक तुम इन्हें तोड़ नहीं पाए। जैसे ही ये लकड़ियाँ अलग-अलग हो गईं, तुमने इन्हें बड़ी आसानी से तोड़ दिया। इसी प्रकार यदि तुम आपस में मिलकर एक साथ रहोगे तो कोई भी तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा। यदि तुम अलग-अलग रहोगे तो कमजोर पड़ जाओगे और कोई भी तुम्हें आसानी से तोड़ देगा, जैसे तुमने इन लकड़ियों को तोड़ दिया। अब पुत्रों को पिता की बात समझ में आ गई। उन्होंने अपने पिताजी को इस बात का वचन दिया कि वे आपस में कभी नहीं लड़ेंगे और हमेशा मिलजुल कर रहेंगे। शिक्षा, हमें आपस में मिलजुल कर रहना चाहिए। संगठन में ही शक्ति है। बुद्धिमान पुत्र। सेठ खेमचंद्र बहुत ही धनवान व्यक्ति था। दूर दूर तक उसका व्यापार फैला हुआ था। बहुत दूर दूर के लोग उसे जानते भी थे। सेठ के तीन पुत्र थे। सबसे बड़ा रमेश चंद्र आलसी और निखट्टू था। दूसरा पुत्र सुरेश चंद्र स्वास्थ्य से बलिष्ठ और पेटू स्वभाव का था। सबसे छोटा महेश चंद्र बुद्धिमान व परिश्रमी था। समय बीतने के साथ ही सेठ बूढ़ा होता गया। अब उसका स्वास्थ्य भी ठीक न रहता था। उसे अपने व्यापार की चिंता होने लगी। कौन उसकी देखरेख करेगा और इसे आगे बढ़ाएगा? अपने पुत्रों में से किसे जिम्मेदारी सौंपें? तीनों में से कौन सबसे अधिक समर्थ है? सबसे योग्य पुत्र की पहचान लेने के लिए उसने परीक्षा लेने की सोची। अगले दिन सेठ ने तीनों पुत्रों को बुलाया और तीनों को दस दस रुपए देते हुए कहा, जो भी पुत्र कल अपना कक्ष इस दस रुपए से खरीदे गए सामान से पूरा भर देगा, उसे ही मैं व्यापार की सारी जिम्मेदारी सौंप दूंगा। यह सुनकर तीनों पुत्र विचार करने लगे। ज्येष्ठ पुत्र रमेश चंद्र ने एक मजदूर को दस रुपए दिए और उसे कुएं से पानी लाकर उसका कमरा भर देने का आदेश दिया। परंतु पानी कमरे में स्थिर होने का नाम ही नहीं ले रहा था। दूसरे पुत्र सुरेश चंद्र ने दस रुपए के कई बोझा भूसा खरीदा और कमरे में भरने लगा, लेकिन कमरा पूरा भर ना पाया।
सबसे छोटे पुत्र ने कुछ खरीदने से पहले काफ़ी देर विचार किया और फिर बाज़ार से दस रुपए की मोमबत्तियाँ खरीदी। शाम को सेठ तीनों पुत्रों के कमरे का निरीक्षण करने हेतु निकला। पहले पुत्र के कमरे से तो पानी अभी भी बह रहा था और वह सिर पर हाथ रखे बैठा था, जो उसकी उदासीनता को प्रकट कर रहा था। दूसरे पुत्र का कमरा भूसे से भरा हुआ था, जो अभी भी खाली था। सेठ को अपने दोनों पुत्रों से बहुत निराशा मिली। अब वह तीसरे पुत्र के कमरे की ओर बढ़ा। उसने जैसे ही कमरे में प्रवेश किया तो देखा पूरा कमरा मोमबत्तियों के प्रकाश से जगमगा रहा था। अपने छोटे पुत्र महेश चंद्र की बुद्धिमत्ता पर वह अत्यधिक हर्षित हुआ। उसकी भूरी भूरी प्रशंसा की और कहा, इस व्यापार के लिए तुम ही सबसे योग्य हो और तुम ही इसके हकदार हो। शिक्षा बुद्धिमान व्यक्ति ही सब जगह सफल होता है और हर तरफ़ उसकी प्रशंसा होती है। अपना कार्य। सेठ जीवनदास अपने नगर के बहुत ही संपन्न व्यापारी थे। उनका एक ही पुत्र था, आनंद दास। सेठ के बहुत सारे खेत, ज़मीन और नौकर चाकर थे। पुत्र की आयु 22 वर्ष थी, लेकिन वह अत्यंत आलसी स्वभाव का था। सारा दिन बेकार के कामों में व्यतीत करना अथवा फिर सोते रहना उसकी आदत थी। सेठ अपने पुत्र के लिए बहुत ही चिंतित रहते थे। घर की पारिवारिक परिस्थिति बदलती गई, लेकिन आनंद के स्वभाव में कोई परिवर्तन नहीं आया। धीरे धीरे आर्थिक स्थिति खराब होती गई और नौबत भीख मांगने तक की आ गई। गंदे कपड़े पहने वह किसी के सामने हाथ फैला देता था। घर का सारा सामान, खेत, सभी कुछ बिक चुका था। मात्र एक छोटा सा बंजर खेत रह गया था, जिसे खरीदने को कोई तैयार न था। कोई तरस खाकर उसे कुछ दे देता था तो कोई उसे झिड़क देता था। कभी कभी तो उसे भूखे पेट ही सोना पड़ता था। एक दिन सुबह से वर्षा हो रही थी। आनंद को कुछ भी खाने को नहीं मिला था। उसने एक घर का दरवाज़ा खटखटाया। अंदर से सुंदर वस्त्र पहने एक पुरुष निकला। आनंद उससे कुछ खाने को मांगने लगा। उस पुरुष को आनंद को देखकर बहुत क्रोध आया। उसने उसे ज़ोर से एक चांटा लगाया और बोला, आनंद, मुझे देख और पहचान। मैं तेरे पिता के नौकर, रामशरण का पुत्र और तेरा मित्र किशोर हूँ। आज मैं बहुत बड़ा सरकारी अफसर हूँ। तू इतने बड़े सीट का पुत्र होते हुए भी भीख मांग रहा है?
तुझे शर्म नहीं आती? आनंद चुपचाप उसे सुनकर वहाँ से चला गया। उस रात किशोर की बातें उसके मन में गूंजती रहीं। वह सो ना सका। सुबह हुई तो उसने देखा चिड़िया दाने की खोज में निकल चुकी थी। सभी किसान खेतों की ओर जा रहे थे। ग्वाले पशुओं को चराने जा रहे थे। सभी अपने अपने कार्य में लगे हुए थे। प्रकृति के सभी प्राणी सुबह होते ही अपने अपने कार्यों में लग जाते हैं। सिर्फ़ मैं ही इस धरती पर एकमात्र निकम्मा व्यक्ति हूँ। उसने भी काम करने का निश्चय किया। बचे हुए बंजर खेत पर उसने पूरी मेहनत व लगन से खेती शुरू कर दी। उसकी उस भूमि पर लहलहाती हुई फ़सल पैदा हुई। शिक्षा इस जीवन में कुछ भी पाने के लिए पुरुषार्थ करना पड़ता है। बिना कर्म किए कोई भी फल प्राप्त नहीं होता। कर भला, हो भला। फिनलैंड देश में एक गरीब गुलाम रहता था। उसका स्वामी बहुत ही निर्दयी था। वह उसे खाने को भरपेट भोजन भी नहीं देता था तथा उस पर अत्याचार करता था। गुलाम अपने स्वामी से अत्यंत दुखी था। एक दिन वह घर से भाग गया और जंगल में जाकर एक गुफा में छिप गया। एक दिन उसे शेर की आवाज़ सुनाई पड़ी। वह डर गया। शेर लड़खड़ाता हुआ उसके पास आया। उसने गुलाम के आगे अपना पंजा बढ़ाया। गुलाम ने देखा कि उसके पंजे में एक कांटा चुभा हुआ है। उसने देखा कि शेर दर्द से छटपटा रहा है। उसने बिना कुछ बोले शेर के पंजे से कांटा निकाल दिया। शेर को आराम मिला। उसने सुख की सांस ली तथा गुलाम के प्रति कृतज्ञता प्रकट की। उसके पाँव चाट कर वापस चला गया। कुछ दिन बाद राजा ने गुलाम को पकड़वा लिया। उसे जज के सामने लाया गया। स्वामी की आज्ञा के बिना गुलाम घर छोड़कर भाग गया था। अतः जज ने दंड दिया कि उसे भूखे शेर के सामने फेंक दिया जाए। गुलाम को खुले मैदान में लाया गया। पिंजरे में शेर था। वह दहाड़ रहा था। गुलाम ने डर के मारे अपनी आँखें बंद कर ली। जब गुलाम को शेर के सामने डाला गया तो शेर ने अपने मित्र को पहचान लिया और उसके पाँव चाटने लगा। यह वही शेर था जिसके पैर से गुलाम ने एक दिन कांटा निकाला था। वहाँ उपस्थित सभी लोग इस घटना को आश्चर्य से देख रहे थे। गुलाम ने सारी कहानी अपने स्वामी को सुना दी। स्वामी ने भी गुलाम को आज़ाद कर दिया। शिक्षा, इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि इस संसार में हम दूसरों के साथ यदि अच्छा व्यवहार करेंगे तो दूसरे भी हमारे साथ वैसा ही व्यवहार करेंगे।